तो कशिश न्यूज अपना 10 साल स्थापना का मना रहा है और सीधे चलेंगे न्यूज रूम, जहां इस वक्त मेरी सहयोगी साहिबा सिंह मौजूद है।
न्यूज रूम में है और आज कशिश न्यूज ने अपने 10 साल पूरे कर लिए हैं और दसवें साल में प्रवेश कर चुका है कशिश न्यूज। हम तमाम परिवार वाले जो हैं आज कशिश न्यूज सेलिब्रेट कर रहे हैं अपना दसवां साल। हमारे संपादक हैं। सबसे पहले सीधा हम पहले चलेंगे ranchi, जहां पर ranchi में हमारे कार्यकारी संपादक विवेक सिन्हा वहां जुड़ेंगे और उनसे भी जानेंगे कि कशिश न्यूज का 10 साल कैसा रहा और हमारे साथ हमारे सीएमडी भी मौजूद है वहां पर और वहां भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। पहले रुख करते हैं ranchi का।
आज बहुत महत्वपूर्ण दिन है, देश के इतिहास के लिए महत्वपूर्ण है और साथ ही साथ bihar jharkhand के दर्शकों के लिए भी ऐतिहासिक दिन है। आज के ही दिन 10 साल पहले कशिश न्यूज ने एक शुरुआत की थी। एक दशक हो गए कशिश न्यूज को और इस एक दशक में हमने एक बड़ा पड़ाव पार किया है और इस एक दशक कई महत्वपूर्ण खबरें कशिश न्यूज ने दर्शकों में अपनी पहचान बनाई है। साल दर साल जो हमारे कदम है वो लगातार मजबूती से आगे बढ़ते जा रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त हमारे अभिभावक सुनील चौधरी जी हैं, जो लगातार पिछले 10 सालों से और कह सकते हैं कि उससे पहले से जो, जो उनकी सोच थी मीडिया में अपना एक शुरुआत की, उस शुरुआत का कह सकते हैं कि एक अहम पड़ाव 10 साल हो गए हैं और 10 साल किसी भी संस्थान के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है।
देखिए, सबसे पहले आज 10 साल पूरे होने पर हम कशिश के, कशिश परिवार के सभी लोगों को शुभकामना देते हैं कि आप लोग ईमानदारी के साथ न्यूज की जो है बात को बचा के यहाँ तक आप पहुँचे, इसकी आत्मा को बचाए रखा। अभी की परिस्थिति में न्यूज की आत्मा को बचाना सबसे बड़ी चुनौती है इस देश के लिए, जैसा कि सभी लोग जानते हैं। और आप लोगों ने बखूबी से बहुत तरह की कठिनाई का आपको <clears throat> सामना करना पड़ा, उसके बावजूद भी आप लोगों ने जो मेरी सोच थी, जिस चीज को हम लेके चले थे, उसको शत प्रतिशत आप लोग यहाँ तक बचा के लाए। मैं इसके लिए कशिश परिवार के सभी सदस्यों को धन्यवाद के साथ शुभकामना देते हैं कि आगे आप लोग इसी तरह इसको बरकरार रखिए।
कशिश के बारे में और खासकर सुनील चौधरी जी के बारे में ranchi की मीडिया और bihar या patna की मीडिया के जो मीडिया टाइकून जो लोग हैं वो एक बात जरूर कहते हैं कि bihar jharkhand में सुनील चौधरी की जो पहचान है वो रामनाथ गोयनका जैसे शख्सियत से उनकी पहचान की जा सकती, क्योंकि तमाम मुश्किलों, जैसा कि सर ने भी बताया कि जिस तरीके की ज़रूरत है आज ईमानदारी की पत्रकारिता में, उस पत्रकारिता को बचाने के लिए कशिश न्यूज़ ने कह सकते हैं कि जो बलिदान, बलिदान शब्द का इस्तेमाल इसके नुकसान भी उठाने पड़ते हैं, तो ये नुकसान हमने उठाते हुए अपनी जो ईमानदारी है, पत्रकारिता की आत्मा, उसे बचाए रखने की कोशिश की है। और जो हमारे दर्शक है वो लगातार भरोसा जताते रहे। हम चाहेंगे सर कि केक काट के जो एक हमारे दर्शक है, साथ साथ हमारी जो टीम है उनका भी मनोबल बढ़ाए। ये देखिए दसवें साल का केक हमारे, हम्म, हम्म। तो तो दस साल, दस साल हुए हमारे इस चैनल के, और इस दस साल के दौरान हमने कह सकते हैं कि तमाम तरीकों से जो है वो यहाँ पर महत्वपूर्ण जो पड़ाव है वो पार किए हैं। हमारे साथ कई नए साथी जुड़ते रहे, हमारे साथ कई लोग जुड़ते रहे जो अब नई जगहों पर गए हैं, नए संस्थानों में गए हैं। अब कशिश की बदौलत कह सकते हैं कई अच्छे पत्रकार भी आपने दिए हैं दूसरे संस्थानों को भी। एक संस्थान का जिंदा रहना बहुत महत्वपूर्ण होता है।
हम जिस उम्मीद से इसको शुरू किए थे वो उम्मीद आज के भी डेट में हम उसको एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन इसको यहाँ तक बचा के रखने में क्या-क्या कठिनाई का सामना करना पड़ा ये हम बता नहीं सकते हैं। लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि हमने कुछ ऐसे मीडिया कर्मी को यहाँ ट्रेंड करके निकाला जो कि आज <clears throat> खुशी से <clears throat> अपनी ज़िंदगी को जीते हुए, पारिवारिक ज़िंदगी को जीते हुए समाज की सेवा कर रहे हैं। और मेरी कोशिश रहेगी कि हम इसको आगे चलाते रहें। आप लोगों का जो ईमानदारी है, स्नेह है या लगाव है इस हाउस के प्रति, वो बरकरार रहे और मैं इसको चलाऊंगा। मुझे इसकी अंदर से एक ताकत मिलती है कि कितने भी कम लोग देखते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है, लोग क्या कहते हैं, क्या आर्थिक नुकसान, मैं आज के डेट में कुछ नहीं हूँ, लेकिन हम देख रहे हैं कि कंपनी को क्या-क्या आर्थिक नुकसान उठाने पड़ रहे हैं। लेकिन लोकतंत्र को बचाना है तो मीडिया को निष्पक्ष होके रहना पड़ेगा। काहे कि मीडिया ही एक ऐसा चौथा स्तंभ है कि सही बात को जनमानस तक, जनता तक लाती है, जिसमें कि हम अपने हौस से शत प्रतिशत संतुष्ट हैं कि आज तक न्यूज को लेके मुझे बहुत लोग बहुत तरह की बातें किए, दूरभाष पर किए, लेकिन आज तक इस देश में, इस राज्य में, bihar में कोई भी व्यक्ति ये नहीं कहा कि आपके जो हैं चैनल के कर्मी या आपके रिपोर्टर ऐसे गड़बड़ कर रहे हैं या किए हैं। ये मेरे लिए <coughs> बहुत ही गर्व की बात है। और मीडिया को व्यापारिक दृष्टिकोण से नहीं देखना चाहिए।
निश्चित तौर पर।
ये एक सेवा है, समाज की सेवा है। जिस तरह हम एक जनप्रतिनिधि होने के नाते जिस सोच से हमारे मुख्यमंत्री जी हमको टिकट दिए और हम एक विधायक बने हुए हैं, हम उसको बखूबी से निभाए, उस धर्म को, उनकी सोच को, उनकी सोच को, जो उनकी परिकल्पना है समाज के प्रति, उसी तरह मीडिया इस चीज़ को निभा रही है। ये मेरे लिए बहुत बड़ी अंदर से एक ताकत देती है और इसीलिए हम हमेशा कोशिश करते हैं कि ये हाउस बंद नहीं होनी चाहिए और आगे हम चलाते रहेंगे। फिर से एक बार आप लोगों को शुभकामना कि फिर हम ग्यारह ग्यारहवें साल में मिलेंगे और इससे अच्छे रूप में मिलेंगे। इसी के साथ हम बात करेंगे।
तो 10 साल के बारे में जो अनुभव रहा है वो हम बात करेंगे उसमें, लेकिन जो महत्वपूर्ण चीजें हैं, जो शब्द निकले सर के सर के जुबान से, बेनीपुर से विधायक है और व्यवसायी भी है, जाहिर सी बात है, तमाम चीजें, ईमानदारी सबसे जरूरी है। अगर हमारे संस्थान के जो मालिक है या संस्थान के जो अभिभावक है वो अगर ईमानदारी से काम करते हैं तो निश्चित तौर पर नीचे में भी ईमानदारी यहाँ पर नजर आती है और यही हमारी हमारी यही ताकत है। पिछले दस सालों के दौरान आ, सर ने कभी भी हम लोगों को आ, किसी भी तरह का दबाव, क्योंकि हम लोग डेस्क पे भी बैठते हैं, रिपोर्टर्स भी मैदान में जाते हैं, फील्ड में जाते हैं, किसी भी तरह का दबाव नहीं आया आज तक, चाहे सरकारें बदली, चाहे सरकार में कोई भी हो, लेकिन राजनीतिक, आर्थिक और कह सकते हैं दूसरी तरीके की जो दबावे दबाव होती है मीडिया पर, जो आजकल हम कह सकते हैं कि जिसको पूरे देश में सब लोग जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है कि मीडिया की स्थिति क्या हो गई है। इस ऐसी स्थिति में अगर हम अपने अपनी साख को बचाए रखते हैं, और सर ने जो बातें कही कि लोकतंत्र की ताकत है, और लोकतंत्र की ताकत का शब्द अगर इस्तेमाल होता है तो इसका अर्थ है कि कुछ लोग, कुछ संस्थान देश में ऐसे भी हैं जो 300 न्यूज चैनल्स में, 250 न्यूज चैनल्स में कुछ चैनल्स ऐसे हैं जो अपने अपना फर्ज बखूबी निभा रहे हैं। और ये जो शब्द इन्होंने सर ने कहे वो हमारी ranchi टीम के, हमारे हमारी जो patna की टीम है, साथ ही साथ bihar, jharkhand, यूपी, उत्तराखंड और तमाम जो राज्यों में हमारे जो प्रतिनिधि है उनके लिए भी एक बहुत बड़ी ताकत है। सर वक्त ज़्यादा नहीं लेंगे और भी यहाँ पर कह सकते हैं कि वक्त छब्बीस जनवरी कई फंक्शंस भी होंगे आपके, लेकिन।
ranchi की तस्वीर आपको दिखलाई जहां पर
है, फर्क नहीं पड़ना।
का सहयोग या आप लोगों की जो त्याग की भावना है इस चैनल के प्रति, हाउस के प्रति, वो काबिल तारीफ है। और बहुत बहुत आप लोग को इसके लिए धन्यवाद कि आप लोग इसको बरकरार रखिए, हम आप लोग के साथ हैं।
हम इन शब्दों में शुक्रिया करें क्योंकि देखिए हमारे साथ दिक्कत ये भी है, एक बतौर ईमानदार
ये भी है, एक बतौर ईमानदार पत्रकार की ईमानदारी भी करनी है, घर भी चलाना है, समाज की जो जिम्मेदारियां होती है, अगर हमारे हाथ में गन माइक है, हम रिपोर्टिंग में निकले, हम खबर लिख रहे हैं, तो तमाम तरह की जिम्मेदारियां भी निभानी पड़ती है। और इस, इसके साथ ही हम अपने दर्शकों को ये भी जानकारी देना चाहेंगे कि कशिश न्यूज अपने दसवें साल में प्रवेश कर चुका है और इस दसवें साल में नए कलेवर, नए तेवर के साथ हम आपको चीजें पेश करेंगे। स्क्रीन पर आप बदलाव साफ देख रहे हैं कि टॉप बैंड जो होता है, जो तकनीक की भाषा में कहें, जो ऊपर में जो लिखा हुआ वो हमने बदला है। ब्रेकिंग का जो फॉर्मेट है, जो आ, जो ग्राफिक्स है वो चेंज किया गया है। साथ ही साथ आपको अपने दर्शकों को ये भी जानकारी दे दें कि उत्तराखंड, यूपी के साथ साथ छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में हमारा काफी दिनों से आ, काम चल रहा है और छत्तीसगढ़ से लगातार हमारा जो कवरेज वो बढ़ रहा है। साथ ही साथ मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के भी जो चैनल्स है वो लॉन्च हो रहे हैं। ऑफिशियली कह सकते हैं कि यूट्यूब पे अभी चलेंगे और उसके बाद फिर आगे इसको बड़े पैमाने पर लॉन्च किया जाएगा। तो हमारे जो दर्शक है, हमारे जो प्रतिनिधि इन राज्यों में सुन रहे हैं, वो भी जरूर हमारा उत्साहवर्धन करेंगे और पूरी ईमानदारी के साथ, सर के जो शब्दों के साथ ईमानदारी का बर्ताव करेंगे, क्योंकि ईमानदारी ही सबसे बड़ी ताकत है। और हमारी जो टीम है ranchi की टीम, वो हम आपको दिखला दिखला रहे हैं। कई लोग बहुत साल से यहाँ पर है, इसमें एक दशक भी पूरा करने वाले लोग हैं और कुछ लोग अभी हमारे साथ जुड़े हैं। इन तमाम लोगों से भी हम बातचीत करेंगे। साथ ही साथ हम चाहेंगे कि संतोष जी वहां पर जुड़े हुए, संतोष जी से भी हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे। संतोष जी।
10वां साल पूरा हुआ है, सर कैसा लग रहा है?
बाकी में हम तमाम लोगों के लिए जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं और जो आ, सर की तरफ से जो बातें कही गई है ये बहुत ही आ, मुश्किल है उन चीज़ों पर बने रहना। आज की तारीख में जिस तरीके का दबाव झेलना पड़ता है और कई तरह की चीज़ें सामने आती हैं और हमारे टीम में जो भी साथी हैं जिस जज्बे के साथ इससे अभी मतलब क्योंकि पत्रकारिता आज भी एक मिशन है। हमें लगता है कि जस, जिस दौर में हम लोग पत्रकारिता में आए उस दौर में भी और आज भी, आज भी आज कहीं हमारी जिम्मेवारी और अधिक बढ़ गई है कि हम उस कसौटी पर खड़े उतरे। और इस संकट में भी बहुत तरह की समस्याएं हैं, हम लोग लगातार फेस भी कर रहे हैं और उस समस्याओं के बावजूद भी जब खबरों की बारी आती है तो जिस उत्साह के साथ लोग, चाहे वो एंकर हो, चाहे वो एडिटर हो, चाहे वो डेस्क पर ब्रेकिंग के, ब्रेक करने वाली खबर को ब्रेक करने वाले हसन जी हो, हर कोई अपने तरीके से अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन करता है। और विवेक जी, केक कटने की परंपरा आपने वहाँ शुरुआत कर दिया, patna ऑफिस में भी केक कटना है, तो हम चाहेंगे कि जो patna ऑफिस में सबसे पुराने स्टाफ है डी के सिंह, शुरुआती दौर से ये यहाँ पे रहे हैं, तो डी के सिंह के द्वारा केक, केक कटने के साथ हम मतलब सर भी वहाँ मौजूद है, तो सबसे कपिल और डी के सिंह दो आदमी जो शुरुआती समय से, मतलब 2009 में जब चैनल लॉन्च हुआ था उस वक्त से ये दोनों आदमी और आलोक भी है, डब्लू कैमरामैन, ये, ये सभी लोग उस दौर, उस दौर से हैं जब चैनल की शुरुआत हुई थी। तो हम चाहेंगे कि ये चारों व्यक्ति आए और साथ केक काटें। ये, ये, ये सभी लोग मतलब शुरुआती दौर पे 2009 से आ, ये साथ है और ये एक बड़ी बात है कि शुरुआती दौर पे, जिस दौर में चैनल की शुरुआत हुई थी, शुरुआती समय से डब्लू कैमरामैन के रूप में, कपिल ऑफिस बॉय के रूप में, डी के सिंह उस वक्त अकाउंट देखते थे, आलोक रिपोर्टिंग का काम देखते थे। तो हम चाहेंगे कि आप केक काट करके इस, इस अवसर पर आपकी उपस्थिति ही बहुत बड़ी बात है। हम चाहेंगे कपिल अपना अनुभव, 10 साल का अनुभव कपिल जरा सुनाओ, जिस शुरुआती दौर में कैसे चैनल लॉन्च हुआ, क्योंकि चैनल लॉन्च होने के समय से हो और आज फिर जिस दौर में हम लोग गुजर रहे हैं, जरा अपना अनुभव बताइए।
जब से मैंने कशिश में आया तब से हमको हम, हमेशा अच्छा लगा। हाँ, ये अच्छा लगा, इसी कारण हम यहाँ रुक गया। हम जानते थे कहीं भी जाते थे तो पाँच साल से दो साल से ज़्यादा काम नहीं करते थे। जब मैंने कशिश न्यूज़ में आया तो हमको बहुत अच्छा लगा ये संस्था, इसीलिए हम इसमें काम करना चालू किया। उस दिन से हम काम कर ही रहे हैं और इच्छा भी है कि आगे भी करते रहें और यहाँ से जाए ना, अब यही भगवान से प्रार्थना है। अब आगे का जो हो वो तो भगवान की कृपा है।
चलिए विवेक जी, सर को जाना भी होगा, तो हम चाहेंगे कि एक औपचारिकता जो चैनल का, यूट्यूब चैनल का उद्घाटन का कार्यक्रम है, उस कार्यक्रम के बाद सर को विदा करिए, फिर हम लोग आपस में बात करेंगे।
इसको समझा दो, जब हम बोलते रहे कि इशारा करें तो फ्रेम इधर नहीं रखेगा ना, ये हम मेरे तरफ इधर कर दे रहा फ्रेम क्या वीडियो को। तो जाहिर सी बात है कि अभी पार्टी शुरू हुई है और पार्टी अभी कह सकते हैं कि जारी रहेगी और अगले साल सर ने वादा किया कि अगले साल और भी बेहतर स्थिति में और भी बेहतर प्रस्तुति के साथ हम यहाँ पर मौजूद रहेंगे, हमारी टीम और भी मजबूत होगी। सर जाते जाते आखिरी शब्द।
शुभकामना के सिवा तो और कुछ दे नहीं सकते हैं कि आप लोग अपनी ईमानदारी को बरकरार रखिए। हम इसकी शुभकामना देते हैं कि आप लोग ईमानदार बने रहिए।
शुक्रिया। ईमानदारी आज हमारा कह सकते हैं कि एक ऐसा शब्द हो गया है जो कि आगे आने वाले दिनों में भी हमारी ताकत बनेगा। सर शुक्रिया आपका कीमती वक्त जो लगातार आप हमारे साथ रहे इतने दिनों तक, और उम्मीद है कि हम भी आपके साथ इसी तरह से बने रहे, हमारा साथ बने रहे और हमारी ईमानदारी आपको और ताकत दे। शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। इस वक्त सुनील चौधरी जी हमारे अभिभावक और बेनीपुर bihar के दरभंगा जिले में वहां से विधायक भी है, और हमारे लिए एक खुशी की बात है कि इस वक्त हमारे साथ कई ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो पिछले एक दशक से जुड़े हुए, जैसे patna में कपिल, आप संतोष जी, कपिल से आपने बातें की, उस उन लोगों से भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले वहां पर जो टीम है उनसे बातचीत जरूरी है। संतोष जी।
देखिए विवेक जी, वाकई में जिस उत्साह का संचरण, मतलब कह सकते हैं कि हम लोग का जो एक अंदर से जो भाव थी, जिस तरीके से जिस दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, काफ़ी मुश्किल था फेस करना अपने स्टाफ से भी, अपने बॉस से भी। कहीं न कहीं हम लोग भी जिम्मेवार हैं, फिर भी उत्साह है और उस उत्साह के साथ चीज़ें आगे बढ़ रही है। और हमारी भी कोशिश रहेगी, तमाम टीम मेंबर्स की भी कोशिश है कि जो आज हमारे साथ हैं और इस दौर में साथ हैं, और हम भी उनके साथ बने रहें। और एक लंबी पारी, जिस पाली की बात हो रही थी कि लंबी पाली तक हम लोग साथ रहें, और वाकई में नौ वर्ष पूरा होकर दसवें वर्ष में हम लोग प्रवेश किए। और इस वर्ष jharkhand चुनाव के बाद bihar का भी चुनाव होना है, तो एक और चुनौती हमारे सामने है जिस तरीके से bihar, क्योंकि jharkhand के चुनाव ने हमने जो बेहतर हो सकता था jharkhand के दर्शकों के लिए मैंने और आप तमाम लोगों ने किया, और फिर अब bihar की बारी है। लेकिन सब चीज़ों से हम चाहेंगे जो एंकर हैं वो अपनी बात रखें, और साहिबा से चाहेंगे कि साहिबा और लोगों से भी की भी राय आनी चाहिए कि दस वर्ष पूरे हो रहे हैं, ये एक मौका भी है और एक दस्तूर भी है कि अपने अपनी बात भी रखें और जिस चुनौती का सामना हम लोग कर रहे हैं, ये ऐसा नहीं है कि पहला कोई ये चैनल है जो इस दौर से गुजर रहा है। बहुत सारे चैनल हैं जो जो कभी सच्चाई के साथ जब आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो इस तरह की चुनौतियों का सामना उन्हें करना पड़ता है। तो हम उसी दौर से गुजर रहे हैं, इसलिए निराश होने की जरूरत नहीं। हम इतना ही कहेंगे एक संपादक के रूप में कि निराश होने की जरूरत नहीं है। हम लोग भी पूरी कोशिश कर रहे हैं और प्रबंधन भी हमारे साथ उसी तरीके से कदम से कदम मिलाकर चलने को तैयार है। ये एक बड़ी बात है कि हमने झुकना स्वीकार नहीं किया है, हमने लड़ना स्वीकार किया है। और आज के तारीख में भी कुछ ऐसे जिगर वाले लोग हैं। हाँ, अक्सर लोग कहते हैं कि भाई एनडीटीवी अगर चल रहा है तो कहीं ना कहीं रिपोर्टर्स के साथ साथ प्रबंधन की भी बड़ी भूमिका रही है। बिना ऐसे मजबूत प्रबंधन के ये संभव भी नहीं है। चाहे देश में सीएम जितने भी चैनल या अखबार इस तरीके के हैं जिनका नाम लिया जाता है, और उसी तरीके से आज कशिश अगर किसी इशूज को लेकर स्टैंड लेती है जिसमें प्रबंधन की बड़ी भूमिका रहती है। अगर प्रबंधन हम लोगों के साथ न खड़े रहे तो एक मिनट भी हम नहीं, हम लोग नहीं टिक सकते हैं। ये चीज़ें साफ दिखती भी है और लोग महसूस भी करते हैं ये, और इसलिए ये वर्ष काफ़ी, जब से patna से सारी चीज़ें चलनी शुरू हुई है, दो वर्ष पूरे हो गए patna का भी, मतलब इस नौ वर्ष पूरे होने में दो वर्ष patna का भी पूरा हुआ है। दो वर्ष से तमाम साथी patna में लोग जुड़े हुए हैं। तो हम चाहेंगे साहिबा उन साथियों से बात करें और जरा उनका अनुभव भी शेयर करें कि वो क्या सोचते हैं चैनल को लेकर, जिस स्थिति से हम लोग गुजर रहे हैं हमें उसका दुख भी है, लेकिन एक संघर्ष करने के का मद्दा भी हम लोगों ने के अंदर से ये एक जज्बा जरूर पैदा लिया है कि हम इस संकट के दौर से कैसे बाहर निकल सकते हैं। साहिबा।
तो सर ने बिल्कुल सही कहा कि हर संस्थान इसी दौर से कभी न कभी गुजरा होगा और हम भी गुजर रहे हैं, तो इससे कितना हौसला हमें है और अभी भी बहुत सारा हौसला बाकी है। हम अपने सहयोगियों से बात करेंगे कि क्या कुछ अब 10 साल पूरे हुए हैं, क्या कुछ उनके अंदर चल रहा है। सबसे पहले अपने मेकअप आर्टिस्ट से पूछेंगे चंदा घोष, जिनसे जिन्होंने जिन्होंने अपनी छुट्टी नहीं लेती हैं और अपने पूरे दिन यहाँ लगी रहती हैं एंकर्स को तैयार करने में, क्योंकि स्क्रीन जो है हम एंकर्स से ही सस्ता है, हम ही सब कुछ यहाँ पर सब सारे लोग मिलकर टीम तैयार करती है और फिर उसे पेशकश करते हैं और इनकी भी बहुत बड़ी योगदान है उसमें। उनसे पूछना चाहेंगे कैसा लग रहा है मैम आपको, दस साल पूरे हो चुके हैं, कैसा लग रहा है आपको?
मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। सबसे पहले सभी को नमस्कार। इसलिए अच्छा लग रहा है कि bihar में न्यूज़ जो जाता है, बड़े-बड़े चैनल्स हैं, लेकिन न्यूज़ जाना है यहाँ से एक पहली ये है जो कशिश न्यूज़ इस म, लेकिन यहाँ से न्यूज़ जा रहा है। हम लोग बाहर बाहर काम करते थे, कभी हम दिल्ली में थे जी में, कभी हम कोलकाता टीवी में थे, लेकिन सर से फ़ोन करके जैसे हमको पता चला कि patna में कशिश न्यूज़ आ गया, हम दौड़े दौड़े सर को फ़ोन किए, सर हम भी आना चाहते हैं। तो सर बोले कि ठीक है आप आ जाइए। अपना घर घर छोड़ करके बाहर काम करना बहुत ही मतलब टफ हर तरह से, लेकिन अब patna में हम आ गए, दो साल से यहाँ हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। हम लोग सभी लोग ईमानदारी के साथ काम करेंगे जितना हो कष्ट क्यों ना हो, लेकिन हम कशिश न्यूज़ को नहीं छोड़ने वाले हैं। अगर कशिश न्यूज़ हमें छोड़ दे तो बहुत अच्छी बात होगी, लेकिन मैं नहीं छोड़ने वाली हूँ। और मेरे साथ बहुत ही आदमी ऐसे हैं जो लोग अपना घर के चलते बाहर से जॉब छोड़ के यहाँ घर के लिए यहाँ आके जॉब में काम कर रहे हैं। जो सन्नी पीसीआर में भी बहुत लोग हैं, कैमरा में भी हैं, मैं सबको जानती हूँ इसमें। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि bihar में कम से कम एक चैनल जो है जहाँ से न्यूज़ जा रही है, किसी को उतना जिगर नहीं है जो ये कशिश न्यूज़ ने ये कर दिखाया।
बिल्कुल, तो हमारा हौसला कभी कम नहीं होगा और यही हमारे एम्प्लॉयज़ के द्वारा बार बार हमारे सहयोगी द्वारा ये कहा जा रहा है। और हम चलेंगे कोमल मैम के पास जो इनपुट में भी हैं और अभी वो यूट्यूब का भी काम देख रही हैं। तो हम चाहेंगे कोमल मैम आप अपने जो दो साल यहाँ बिताए हैं उनकी कुछ यादें साझा करें।
पहले तो कशिश को बहुत बहुत बधाई, दस दसवें साल में आने के लिए नौ साल पूरे हो गए। इसके पहले ranchi में भी था आ, सात साल तक, फिर patna हुआ है दो साल से। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, बहुत अच्छे लोग मिले और यही दुआ होगी कि आगे भी बढ़े कशिश, ऐसे ही सारे लोग मिलजुल कर काम करें, सबका साथ बना रहे, बहुत अच्छा है।
बिल्कुल, सबका साथ ऐसे ही बना रहे, हमारी ये कोशिश है और कशिश की भी यही कोशिश है कि हम साथ होकर चलें और इस संस्थान को और आगे बढ़ाएं। ये हमारी लगातार कोशिश होगी और ये हमारी सहयोगी है, अभी हाल फिलहाल में ये एंकरिंग भी कर रही हैं। इनसे हम चाहेंगे कि अपने जो एक्सपीरियंस है कशिश का कैसा रहा वो बताएं हमें।
अ, बिल्कुल, अ, मेरा पहला एक्सपीरियंस है एक चैनल में काम करने का और ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है क्योंकि ये और इससे एक इमोशनल अटैचमेंट हो गया है क्योंकि मैं पहली बार यहाँ अ, मैंने काम किया है एज एन एम्प्लॉय और अ, इतने अच्छे एडिटर हैं, वो इतना सपोर्ट करते हैं, इतने अच्छे एम्प्लॉयज़ हैं, तो एक बहुत घर वाला माहौल मिलता है। और बेशक मैं घर से दूर रहती हूँ तो ये बहुत अच्छा माहौल है एक एम्प्लॉय के लिए भी और काम तो बिल्कुल हम लोग बहुत ईमानदारी और मेहनत से करते हैं। तो बहुत बधाई अ, कशिश को, 10 साल पूरे हो गए।
बहुत बधाई कशिश को दस साल पूरे होने की, तमाम लोगों की कह सकते हैं कि शुभकामनाएं हैं, दुआएं हैं और कशिश इसी तरह लगातार अपने साल दस साल पूरे करते रहे। अगले सहयोगी हैं करिश्मा, जो भी एडिटर भी हैं और साथ में एंकरिंग भी कर रही हैं। चाहेंगे करिश्मा आप अपने अनुभव को साझा करें। ये काफ़ी वक्त देती हैं संस्थान को, तो इनका भी ये जानना ज़रूरी है कि ये किस प्रकार से क्या सोचती हैं, किस लगन से जो काम करने पहुंचती हैं, सुबह छः बजे से लगी रहती हैं, क्या सोचती है करिश्मा?
जी, सबसे पहले तो गणतंत्र दिवस के हार्दिक शुभकामनाएं सभी को। और सबसे पहले ये कहना कि जो हमारे संपादक है संतोष सर या फिर हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर है विवेक सर, इन लोगों को देखकर ऐसा लगता है मुझे प्रेरणा मिलती है कि नहीं, काम को किस तरीके से हर कोई भी जब भी प्रॉब्लम आए तो हर प्रॉब्लम को एक छोट किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए, कैसे काम करना चाहिए, ये हम उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। तो और आगे भी इसी तरीके से मैं उनसे प्रेरणा लेती ही रहूँगी और सीखती ही रहूँगी और आगे भी अच्छा ही काम करने की पूरी कोशिश करूँगी ताकि हमेशा जो सभी लोग हैं हमारे सर हैं वो हमेशा खुश रहे मेरे काम से, बस यही।
सबकी यही कामना है कि खुश रहें और कशिश साल दर साल ऐसे ही आगे बढ़ते रहे। कुछ रिपोर्टर से भी हम बात करेंगे कि उनकी क्या राय है, क्योंकि उनका बहुत बड़ा योगदान होता है खबरों को लेकर, वो जिस प्रकार बाहर रहते हैं। मैंने भी एक दो दिन कभी बाहर रही तो बहुत थकान सी महसूस होती है और लगता है कि रिपोर्टिंग बहुत टफ है। तो मिसाल मैं आपसे जानना चाहूँगी, कैसा लगता है जब आप कशिश से इतने सालों से जुड़े हुए हैं और इनके लिए निरंतर कह सकते हैं काम कर रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए हम रिपोर्टर्स का तो सबको पता है, स्क्रीन पे दिखते हैं, एंकर्स भी दिखते हैं, लेकिन हम लोगों को जिस तरीके से बाहर जाके जो सिचुएशन को हैंडल करना पड़ता है, कई दफ़ा जो खबरें रहती हैं उसमें काफ़ी परेशानियां भी उत्पन्न होती है। अभी जिस तरह का माहौल चल रहा है इसमें बहुत जगहों पे देखा जाता है कि रिपोर्टर्स के प्रति लोग हों या कुछ पार्टियां के लोग हों, थोड़ा सा द्वेष कहीं ना कहीं मन में रहता है, तो कई जगह प्यार भी मिलता है, कई जगह हमारी रिपोर्टिंग पे भी सवाल किए जाते हैं, खड़े किए जाते हैं। तो हमेशा कोशिश रहती है कि रिपोर्टिंग इस तरीके से हो कि ना हम ये दर्शाएं कि हम किसी का पक्ष ले रहे हैं ना किसी के विपक्ष में हैं, बिल्कुल सही तरीके से जो चीज़ें हैं उसको सामने रखना है। और जहाँ तक बात आई एट ए टाइम, जिसको कोई बहुत सी खबरें रहती हों जो पता रहता है कि क्या करना है जाके, लेकिन कई खबरें ऐसी होती है कि हमें बिल्कुल पता नहीं होता कि वहाँ करना क्या है। और उस दफ़ा उस समय जब उस खबरों को किस तरीके से उठाना है, क्या एंगल देना है, और खासकर जब कोई सीनियर्स एंकर रहे, खासकर कभी एडिटर हमारे अगर लाइनअप रहते हैं साथ में, तो उस समय काफ़ी सोच के और सही तरीके से चीज़ों को रखना पड़ता है, क्योंकि लोग भी देख रहे होते हैं। आप भी जब सवाल करते हैं बहुत चीज़ों की तो लोग देख रहे होते हैं और हमारे जवाब उन लोगों को ये बताते हैं कि चैनल्स क्या सोच रहा है, हमारा जो हमारे एडिटर है वो क्या सोच रहे हैं, और पत्रकारिता जर्नलिज्म वो कैसी जा रही है। तो काफ़ी परेशानियां भी आती है, लेकिन कह सकते हैं कि अगर जुनून है, मज़ा है, जोश है, तो कोई किसी तरह की परेशानी नहीं होनी चाहिए। और जहाँ तक बात रहे मैं बाकी साथियों की, तो आप देखेंगे केक कट रहा है और बाकी सभी साथियाँ जो हैं, साथी जो है अभी केक खाने में लगे हुए हैं। तो खाने पीने का भी बहुत कम ही मौका मिल पाता है, लेकिन जब भी जहाँ जैसे भी मौका मिलता है अपना एंजॉयमेंट कर लेते हैं और एंजॉयमेंट जारी रहता है। और परेशानी कितनी भी आए, काम तो करना है और अपने आप को प्रूफ भी करना है और जर्नलिज्म को भी जो है सही तरीके से लोगों के सामने रखना है, बस यही सब।
कशिश ने बहुत सारे मौके दिए हैं हमें, आपको भी। कशिश ने 10 साल अब पूरे किए हैं, तो क्या चाहेंगे कि क्या मैसेज देंगे कशिश के माध्यम से?
देखिए, कशिश ने मौका मौका तो हम तो हम लोग तो जब यहाँ आए थे तो कुछ साल दूसरे चैनल्स में भी थे, लेकिन यहाँ पे कई ऐसे लोग आए जिनको बहुत कम समय में उन्होंने ट्रेंड किया। कशिश में जितने सपोर्ट मिलते हैं, या हमारे एडिटर संतोष सर ही हैं, जितने लोग नए लोगों को उन्होंने मौका दिया, यहाँ से निकल के दूसरे चैनल्स में भी लोग गए, कम से कम उन्होंने इतना ज़रूर सीख लिया था कि दूसरे चैनल्स में भी जाके वो चीज़ों को संभाल सकते हैं। हम रिपोर्टिंग करते तो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ हम रिपोर्टिंग जान रहे हैं। यहाँ पे आप अगर हम तमाम रिपोर्ट से पूछे तो हम डेस्क का भी काम कर लेते हैं, साउंड का भी कर लेते हैं, एक बार तो लाइव कैमरा भी कर चुके हैं। तो यहाँ तमाम जितने भी लोग हैं, अगर आपको भी कहा जाए मल्टीटास्किंग, यहाँ पे मल्टीटास्किंग सिखाया गया है ताकि अगर कहीं पे आपको रिपोर्टिंग नहीं मिल रहा है तो आप डेस्क पे जाके काम कर सकते हैं, कहीं अगर नहीं मिले तो आप कैमरा भी संभाल सकते हैं। तो तमाम चीज़ों की यहाँ ट्रेनिंग दी जाती है, ट्रेनिंग क्या कहे सिखाया जाता है। और गलती होने पे यहाँ पे वैसा नहीं है कि गलती हो गई तो बस आपकी बुराई शुरू कर दिया जाए। तो जब तक आपको प्रोत्साहन नहीं मिलेगा आप आगे नहीं बढ़ सकते हो, खासकर नए लोगों के लिए। हम लोगों ने भी जब कहीं से शुरुआत की थी तो प्रोत्साहन की बहुत ज़रूरत महसूस होती है, लेकिन शायद लोग अच्छे मिले थे लेकिन उस तरह का माहौल नहीं मिला था। तो यहाँ का माहौल, क्योंकि हमेशा ब्यूरो में काम करना और ये पूरा हेडक्वार्टर, यहाँ पे तमाम लोग एक साथ पचास से साठ लोग रहते हैं, तो बिल्कुल मज़ा आता ही है और उत्साह भी बना रहता है। कोशिश यही रहती है कि संस्थान का नाम खराब ना हो, हम लोग रिपोर्टिंग इस तरीके से करें कि कभी कोई कशिश न्यूज़ पे तो उंगली ना उठाए, क्योंकि जिस तरह का भी माहौल देखने को मिलता है तो चैनल्स पे लोग, कई चैनल्स है जिस पे लोग उंगली भी उठाते हैं, कई तरह की बातें भी की जाती है, लेकिन हमारी सबसे पहले प्राथमिकता यही रहती है कि अगर अपना चैनल का नाम रहेगा, अपना नाम रहेगा, लोगों लोगों के बीच में एक क्या कहते हैं देखने का तरीका, नज़रिया, वो अगर बरकरार रहेगा तो बिल्कुल हम भी ज़िंदा रहेंगे, हमारी जर्नलिज्म ज़िंदा रहेगी और जाहिर सी बात है कि आने वाले समय में इसका रिजल्ट तो अच्छा मिलेगा ही मिलेगा।
बिल्कुल आने वाले समय में रिजल्ट अच्छा मिलेगा। एक बार फिर से हम रुख करेंगे ranchi का, जहां पर हमारे साथ कार्यकारी संपादक विवेक जी जुड़े। विवेक जी, चाहेंगे कि आप वहां भी जो लोग हैं, जो हमारे सहयोगी हैं, उनसे बातचीत करें और जानें कि उनका ये दस साल जो अब तक कुछ लोग नए भी जुड़े हैं, कैसा रहा और वो क्या कुछ उम्मीदें आगे रखते हैं कशिश से और किस प्रकार वो उनका जो हौसला है वो अब भी कायम है।
साहिबा, इस वक्त हमारे साथ तमाम लोग मौजूद हैं जो पिछले कई सालों से, लगभग कह सकते हैं कोई 10 साल से, कोई 11 साल से, कुछ लोग नए भी जुड़े हुए हमारे साथ। सबसे पुराने जो सहयोगी है सुहांसी, सुहांसी अभी इस वक्त नहीं है, सुहांसी से भी बात करेंगे। वंदना शुरुआती टीम है, वंदना 10 साल हो गया, बताओ।
सबसे पहले कशिश के दर्शकों को इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं और कशिश टीम को चैनल के 10 साल हो गए हैं उसके लिए भी शुभकामनाएं। दस साल का सफ़र तो अच्छा रहा, बेहद सुखद रहा, सब तरह का अनुभव भी हुआ, अच्छा बुरा। और जो सर ने बोला कि खबरों को जो ईमानदारी से दिखाना, उसमें हम लोगों ने सहयोग किया सीनियर्स के साथ और अच्छे से अपना बेस्ट देने की कोशिश की है और चैनल का जैसा भी ये रहा है सहयोग किया है और चैनल के साथ काम करने के लिए कभी-कभी लंबी छुट्टियां हो जाती है, उसके लिए कभी बहुत सुनना भी पड़ता है। तो अभी तक के यही एक्सपीरियंस है ना, मैं कशिश के बिना नहीं रह सकती हूँ और कशिश मेरे बिना नहीं रह सकता है। <laughs> तो इससे पहले कि सर मुझे इस बात के लिए बोले तो मैंने ही बोल दिया अपने तरफ से और अच्छा अच्छा सुखद अनुभव रहा है।
सुखद अनुभव रहा और ईमानदारी से इसने भी बता दिया कि अब तक 10 साल के दौरान 10 बार रिजाइन दे चुकी है, 10 बार ज्वाइन कर चुकी है। आ, संदीप हमारे साथ है, संदीप रिपोर्टर हमारे, ये भी शुरुआती टीम से। संदीप, अपना अनुभव बताए दर्शकों को।
यदि सबसे पहले तो सभी को आज दसवें स्थापना दिवस के अवसर पर सभी को बधाई और वहीं 26 जनवरी की भी बधाई। और यदि पूरे 10 साल का सफ़र की बात करें तो कई बार उतार चढ़ाव देखने को मिला है, पर जो यदि हमारी टीम की जो ईमानदारी है आज तक भी वह बरकरार है और कोशिश रहेगी कि आगे भी यह ईमानदारी बरकरार रहेगी।
इस युग में काफी कम देखने को मिल रहा है कि पत्रकारिता के साथ लोग ईमानदारी कर रहे हैं और यही शुभकामना देंगे कि हमारा चैनल इसी तरह आगे बढ़ता रहे और जो हमारे दर्शक हैं उनका जो प्यार और सहयोग है वह लगातार मिलता रहे हमें।
प्यार और सहयोग लगातार मिल, मिलता रहे। हमारे साथ राजेश भी है, प्रियंका भी है। राजेश, लगातार आप कवरेज करते रहे हैं, हालांकि एक दशक तो नहीं हुआ लेकिन आधा दशक जरूर हो गया आपका।
जी जी। बहुत पत्रकारिता में शुरू में तो बहुत भाग दौड़ रहता है उससे, लेकिन पत्रकार कभी थकता नहीं है, हारता नहीं है। और जो भी पत्रकारिता करता है मेहनत ईमानदारी से सब लगा रहता है। अपना खबर के पीछे भागना है दिन रात, बार बार यही सोचना है कि इधर से कौन सा खबर आ जाए, कहाँ से जुगाड़ हो जाए, कैसे होगा। इसी गुण धुन में दस साल कशिश का बीता, ग्यारहवें साल में हम लोग इससे भी और अच्छा और मस्ती के साथ फिर से जन्मदिन मनाएंगे।
वाह, राजेश हमारे बता रहे थे किस तरीके से ग्यारहवें साल का भी इंतजार है। प्रियंका, इनकी आवाज आप अक्सर सुनते होंगे वॉइस ओवर में। प्रियंका, अनुभव ज्यादा दिन यहाँ का नहीं रहा लेकिन पत्रकारिता का अनुभव है, कई जगहों पर काम किया, आप बताएं अपना अनुभव।
आ, सबसे पहले तो आज दोहरी खुशी हम लोग मना रहे हैं, एक तो गणतंत्र दिवस और दूसरा चैनल के स्थापना दिवस का उत्सव हम लोग मना रहे हैं। तो जाहिर सी बात है दोहरी खुशी है, दोहरा उत्सव है और अच्छा लग रहा है इस माहौल में। आ, लेकिन हम लोगों ने दस साल आज पूरा कर लिया इस चैनल को, दस साल। हालांकि मैं इससे जुड़ी नहीं रही उतने सालों से, लेकिन फिर भी किसी भी चैनल का, खासकर bihar jharkhand जैसे चैनल, bihar jharkhand जैसे स्टेट में एक रीजनल मीडिया का दस साल खड़े होना मजबूती के साथ, ताकत से, ईमानदारी से, ये एक बहुत बड़ी बात है। तो इसके लिए निश्चित रूप से ये गौरवान्वित होने वाला, होने वाली बात है, ये पल है, ये जो एहसास है। और ऐसे अवसर पे हमारे अभिभावक अभी जो थोड़ी देर पहले वो आए और उन्होंने इस उतार चढ़ाव और बहुत सारे अपने अनुभव को बताते हुए उन्होंने ये कहा, ये एक बड़ा संदेश दिया उन्होंने। खासकर आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, थोड़ा उतार चढ़ाव जरूर है, लेकिन उन्होंने, उन्होंने एक छोटे से कम शब्दों में एक संदेश दिया कि हम चैनल को आगे बढ़ाएंगे, ये चैनल अभी चलेगा। तो जाहिर तौर से ये हमारे मनोबल को बढ़ाने वाला है और हम उसके लिए भी सर के बहुत आभारी हैं। हम चाहेंगे कि हमारा चैनल अभी दस साल का हुआ है, ये अभी बालिग नहीं हुआ है, दस साल ये ऐसी ही प्रगति के पथ पर आगे बढ़े और जल्दी ही बालिग हो और वो उत्सव भी हम जल्द मनाएं।
तो अठारहवें साल का इंतजार अब से शुरू हो गया। हमारे साथ सोहान भी जुड़े हुए हैं, वरिष्ठ संवाददाता, हमारे पुराने सहयोगी। सोहान, अनुभव बताया, चेहरे पर खुशी बता रही कि अनुभव कशिश के साथ अच्छा रहा।
देखिए, आपको बधाई और कशिश न्यूज को पूरी बधाई। और कशिश न्यूज का मेरा सफ़र 2013 में शुरुआत हुआ था। 2013 में मैंने कशिश न्यूज ज्वाइन किया था और आज 2020 है, लगभग सात साल हो गया। लेकिन सात साल में किसी कारणवश मैंने चैनल छोड़ दिया था। लेकिन मैं जिन जगहों पर गया तो मुझे लगा कि मुझे प्यार जो कशिश न्यूज में मिला था शायद वो कहीं और नहीं मिल सकता है, और इस वजह से ही मैं आज कशिश न्यूज में हूँ। और कशिश न्यूज को मैं अपना एक परिवार समझता हूँ, घर समझता हूँ, और कशिश न्यूज के बिना मेरा भी रहना मुश्किल है। इसलिए मैं कहीं भी जाता हूँ तो कशिश न्यूज का ही नाम लेता हूँ। और आज जो भी हूँ, आज मेरी जो भी पहचान है, मैं thanks करूँगा कशिश न्यूज के संपादक संतोष जी का, उन्होंने मुझे कई बार मौका दिया कशिश न्यूज में आने का। आज मैं जी, आज मुझे जो जो भी हूँ, आज मेरी जो भी पहचान है वो कशिश न्यूज के ही बदौलत है। और आशा करूँगा और भगवान से प्रार्थना भी करूँगा ये कशिश न्यूज ग्यारह साल नहीं सौ साल तक कशिश न्यूज चलता रहे और कई लोग इससे जुड़े। और इस संस्थान के कई लोग बाहर भी हैं, बम्बई, दिल्ली, हैदराबाद में कई लोग हैं जो आज पर्सनल टच में रहते हैं। कशिश से ही लोग वहाँ गए थे। कशिश न्यूज़ ऐसे पत्रकारों को ट्रेन कर देता है कि वो कहीं भी जाते हैं तो उन्हें कोई मुश्किल नहीं होती है काम करने में। और ये जितने भी यहाँ सहपाठी हैं वो यहाँ से बहुत कुछ सीखते हैं और आपसे भी हम लोग सीखते हैं। तो प्रार्थना करूँगा कशिश न्यूज़ बहुत आगे जाए और काफ़ी बुलंदियों तक पहुँचे।
एक दशक का सफर अभी पूरा हुआ और कई दशकों का सफर पूरा करना बाकी है, लेकिन इस वक्त अब ब्रेक लेंगे क्योंकि ब्रेक भी बहुत ज़रूरी होता है हमारे लिए खास तौर से। इसलिए ब्रेक के बाद फिर हम अपने तमाम साथियों के पास वापस लौटेंगे, बातचीत करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि एक दशक का सफर कैसा रहा, आगे का भविष्य किस तरीके से देखते हैं।